दोस्तों आज के इस video में हम लोग गुणनखंड ज्ञात करना सीखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि हम लोग किस तरह के प्रश्नों का गुणनखंड ज्ञात करेंगे इस video में। तो देखिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, पहला प्रश्न है, हम लोग इसका गुणनखंड ज्ञात करेंगे और इसका भी गुणनखंड ज्ञात करेंगे और इसका भी गुणनखंड ज्ञात करेंगे। इसके साथ साथ मेरे पास अभी और तीन भी प्रश्न है, हम लोग इसका भी गुणनखंड ज्ञात करेंगे, इसका भी गुणनखंड ज्ञात करेंगे और इसका भी गुणनखंड ज्ञात करेंगे। यानी कि पूरे छः प्रश्न हैं, हम लोग छः प्रश्नों का गुणनखंड ज्ञात करेंगे। इसमें ये जो छठवां प्रश्न है इसको आप लोग ज़रूर देखिएगा, क्योंकि अगर आप इसे नहीं देखेंगे तो आप इतना समझ लीजिए कि आप लोग आधे से अधिक गुणनखंड नहीं कर पाएंगे। इसमें एक तरीके से एक आप लोग नया कॉन्सेप्ट सीखेंगे, ठीक है। तो आप लोग इसे ज़रूर देखिएगा और वीडियो के लास्ट में आपसे मैं एक क्वेश्चन भी पूछूंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए गुणनखंड ज्ञात करने से पहले हम लोग कुछ बेसिक रूल समझ लेते हैं, तब जा कर के हम लोग ये गुणनखंड बहुत ही आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए आपको केवल दो चीज़ें समझना है। पहला चीज़ ये, यानी कि पहला रूल आप लोग कह सकते हैं कि जब भी कोई संख्या रहे और कोई अंग्रेजी का लेटर आए और अगर उनके बीच में कोई चिन्ह नहीं रहता तो समझिए कि उनके बीच में गुणा का चिन्ह है। एग्जाम्पल के लिए जैसे मान लीजिए यहाँ पे आठ यक्स है, ठीक है। तो यहाँ पे आठ संख्या है, यक्स जो है अंग्रेजी का लेटर है। तो अंग्रेजी का लेटर मैं जब भी कहूँगा तो आप लोग ये समझिएगा अंग्रेजी के लेटर कितने होते हैं, A B C D E F G H, ऐसे पूरे जेड तक, यानी कि पूरे छब्बीस अंग्रेजी के लेटर होते हैं। तो जब भी कोई संख्या रहे और कोई अंग्रेजी का लेटर रहे और उनके बीच में कोई चिन्ह नहीं रहे तो आप इतना समझिएगा कि उनके बीच में गुणा का चिन्ह है। जैसे यहाँ पे देखिए संख्या और अंग्रेजी अंग्रेजी के लेटर के बीच में कोई चिन्ह नहीं है तो इसका मतलब इनके बीच में गुणा का चिन्ह है, यानी कि इसको हम इतना लिख सकते हैं, ठीक है। ठीक है, यही रूल इस तरीके से भी अप्लाई होता है कि जब कोई अंग्रेजी का लेटर आए और कोई दूसरा अंग्रेजी का लेटर आ जाए तो उनके बीच में हमेशा गुणा का चिन्ह रहता है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे यक्स वाई है तो यहाँ पे यक्स वाई दोनों अंग्रेजी का लेटर है और इनके बीच में कोई चिन्ह नहीं है, तो हम क्या समझेंगे कि इनके बीच में गुणा का चिन्ह है, ठीक है। ऐसे ये इस तरीके से भी हो सकता है। मान लीजिए आठ हो गया, फिर ए स्क्वायर बी हो गया, तो यहाँ पे देखिए आठ संख्या हो गया, ए अंग्रेजी का लेटर हो गया, बी भी अंग्रेजी का लेटर हो गया और इन तीनों के बीच में कोई चिन्ह नहीं है तो हम गुणा समझेंगे, आठ गुणा ए स्क्वायर गुणा बी, इसका मतलब इतना होगा, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरा रूल भी समझ लेते हैं कि देखिए जब भी कोई संख्या रहता है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे पाँच है और उस पर कोई घात मान लीजिए तीन हो गया, तो नीचे वाले इसको हम लोग आधार कहते हैं, इसको हम लोग घात कहते हैं, ठीक है। तो जब भी आधार पर जितना घात रहता है हम लोग आधार का उतनी बार गुणा करते हैं, यानी कि पाँच पर तीन घात का मतलब यही होगा कि पाँच का तीन बार गुणा, यानी कि ये और ये दोनों बराबर चीज़ है।
वैसे ही मान लीजिए यहाँ पे x पर तीन घात है तो हम क्या समझेंगे, आधार x पर तीन घात है तो आधार x का हम लोग तीन बार ऐसे गुणा करेंगे। वैसे ही मान लीजिए अगर y पर स्क्वायर यानी कि y पर दो घात है तो हम लोग क्या समझेंगे, y का दो बार गुणा समझेंगे। और इसका उल्टा भी सही है। एग्जाम्पल के लिए जैसे मान लीजिए a गुणा a गुणा a गुणा a, यहाँ पे a चार बार गुणा हुआ है ना, तो हम इसको साठ में a पर चार घात ऐसे लिख सकते हैं। वैसे ही मान लीजिए अगर x का ऐसे तीन बार, मान लीजिए चार बार गुणा किया गया है तो इसको भी क्या समझेंगे, x पर चार घात समझेंगे। मान लीजिए आपको केवल इतना दिया गया है तो इसको साठ में y पर दो घात लिखेंगे। तो I hope आपको समझ आ गया होगा। अब चलिए हम लोग प्रश्नों की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग इसका गुणनखंड ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पे देखिए बारह एक्स स्क्वायर वाई है ना, तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, तो देखिए यहाँ पे संख्या बारह हो गया, यहाँ पे यक्स अंग्रेजी का लेटर हो गया, वाई भी अंग्रेजी का लेटर हो गया, तो इनके बीच में गुणा होगा, यानी कि बारह गुणा एक्स स्क्वायर गुणा वाई। तो इसको हमने गुणा के रूप में लिख दिया। अब इसके बाद क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे जो संख्या बारह है ना, हम लोग बारह का गुणनखंड करेंगे कुछ इस तरीके से। तो दो छक्का बारह, दो तिया छः, तीन एकम तीन, लास्ट में एक लाना रहता है। अब हम लोग इस बारह को इन सब का गुणा के रूप में लिख सकते हैं, यानी कि बारह को दो गुणा दो गुणा तीन लिख सकते हैं। आप लोग देख सक-, देख ही सकते हैं, गुणा करेंगे तो बारह आ जाएगा, दो दूना चार तिया बारह, तो हम बारह की जगह लिख सकते हैं दो गुणा दो गुणा तीन, इन सब का गुणा करके। अब देखिए यक्स स्क्वायर है तो एक्स पर दो घात है ना, तो यक्स का हम ऐसे दो बार गुणा नहीं कर सकते हैं, जरूर कर सकते हैं। अब वाई है तो वाई को लिख लीजिए, यानी कि इसका गुणनखंड इतना आ गया है, बस यही आंसर है। तो देखिए गुणनखंड का मतलब यही होता है कि किसी भी चीज़ का अगर हमें गुणनखंड ज्ञात करना है तो हम लोग उसको गुणा के रूप में लिख देंगे, वही उसका गुणनखंड हो जाएगा। जैसे देखिए हम लोग इसको जो है यहाँ पे गुणा के रूप में लिख दिए हैं तो इसका गुणनखंड यही हो गया, यही आंसर हो गया। अब चलिए अगला प्रश्न हल करते हैं। तो इसमें देखिए सबसे पहले इसको कितना लिखेंगे, ये देखिए बीस संख्या हो गया, ए अंग्रेजी का लेटर हो गया, बी भी अंग्रेजी का लेटर हो गया, तो इनके बीच में कोई चिन्ह नहीं, मतलब गुणा का चिन्ह है। तो बीस गुणा ए स्क्वायर गुणा बी क्यूब। अब यहाँ पे बीस को ऐसे ही कर लीजिए, यहाँ पे बीस का गुणनखंड करिए तो दो दहा पे बीस हो गया, दो पाँचे दस हो गया, पाँच एकम पाँच हो गया। तो बीस को हम लोग दो गुणा दो गुणा पाँच लिख सकते हैं, तो दो गुणा दो गुणा पाँच गुणा ए स्क्वायर को हम लिख देंगे ए गुणा ए, बी पर तीन घात है तो हम बी का तीन बार गुणा करेंगे, तो बस इसका गुणनखंड इतना हो गया, तो यही आंसर हो जाएगा। तो देखिए इन दोनों सवालों में केवल एक एक पद था, ये एक पद है, ये ये एक पद है, लेकिन हम लोग आगे इस प्रश्न को हल करते हैं तो इसमें देखिए दो पद है, ये पहला पद हो जाएगा, ये दूसरा पद हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं बीच में यहाँ पे प्लस का चिन्ह लगा है, तो ये पहला पद हो गया, ये दूसरा पद। तो इसका भी हम लोग गुणनखंड बिल्कुल इसी तरीके से करेंगे। आप ये समझिए कि ये जो प्लस के इधर है, समझिए आप ये अकेला पद है, ठीक है। तो हम लोग सबसे पहले इस अकेला पद का गुणनखंड करेंगे बिल्कुल इसी नियम से, जैसे हम लोग इसका गुणनखंड करते थे ना, बिल्कुल उसी तरीके से इसका गुणनखंड करेंगे।
फिर आप इसको ढक लीजिए, फिर हम लोग इसका गुणनखंड भी बिल्कुल इसी तरीके से करेंगे। आप समझिए कि ये दोनों अलग अलग है, ठीक है। तो चलिए गुणनखंड करते हैं। तो सबसे पहले इसका गुणनखंड करिए, तो ये संख्या हो गया, ये अंग्रेजी का लेटर हो गया, ये भी अंग्रेजी का लेटर, इनके बीच में गुणा होगा ना, तो ये हो जाएगा दस गुणा एक्स गुणा वाई, प्लस है तो प्लस लिखिए। अब यहाँ पे ये पाँच संख्या हो गया, अंग्रेजी का लेटर हो गया, तो पाँच गुणा एक्स स्क्वायर इतना हो जाएगा। अब क्या करेंगे, अब संख्या दस का हम लोग गुणनखंड करेंगे, तो यहाँ पे कर लेते हैं। तो दो पाँचे दस, पाँच एकम पाँच, यानी कि दस को हम दो गुणा पाँच लिख सकते हैं, तो दो गुणा पाँच हो जाएगा। यक्स को यक्स लिखिए, वाई को वाई लिखिए, फिर प्लस है तो प्लस लिखिए। अब यहाँ पे ये हो जाएगा पाँच गुणा, अब चूंकि पाँच को तो और छोटा कर नहीं सकते हैं इस तरीके से। अब यहाँ पे यक्स स्क्वायर है तो इसको लिखेंगे यक्स गुणा एक्स, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका गुणनखंड इतना आ गया, इसका गुणनखंड इतना आ गया। अब यही आंसर नहीं होगा। अब देखेंगे, अब यहाँ से हम लोग इन दोनों में common लेंगे। आपने जब सवाल हल करते होंगे तो आप लोग common सुने होंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि common का मतलब ये होता है कि जो दोनों में होता है उसी को ही common कहते हैं। तो इन दोनों में क्या क्या आपको दिख रहा है, देखिए इसमें पाँच दिख रहा है, इसमें भी पाँच है, तो पाँच common हो गया। इसमें यक्स है, इसमें भी यक्स है, तो यक्स common हो गया। तो केवल दो ही चीज़ common है, तो जो common रहता है वो हम यहाँ पे बाहर लिख लेते हैं और यहाँ पे कोष्टक के अंदर जो common नहीं रहता उसे लिखते हैं। तो पहला पद इतना है, तो पहला पद में पाँच यक्स तो common हो गया। तो क्या क्या बचा, दो बचा, वाई बचा, तो हम दो गुणा वाई यहाँ पे लिख लेते हैं, प्लस है तो प्लस लिखेंगे। अब दूसरे पद में पाँच यक्स यहाँ पे common हो गया तो केवल यक्स बचेगा ना, तो यहाँ पे यक्स लिख लीजिए। अब यहाँ पे पाँच यक्स का गुणा करेंगे तो पाँच यक्स हो गया, मतलब यहाँ पे गुणा है ना, तो हम बस गुणा को लुप्त कर देंगे। यहाँ पे दो गुणा वाई है तो दो वाई हो जाएगा, फिर प्लस यक्स, यानी कि इसका गुणनखंड इतना आ गया। तो बस यही आंसर हो गया। अब चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है तीन वाई माइनस बारह, तो यहाँ पे पहला पद ये, दूसरा पद ये, तो इसका गुणनखंड करेंगे तो तीन गुणा वाई हो जाएगा, फिर माइनस है तो माइनस लिखिए। अब बारह का गुणनखंड कर लेते हैं तो ये हो जाएगा दो छक्का बारह, दो तिया छः, तीन एकम तीन, यानी कि बारह को हम इन सब का गुणा के रूप में लिख सकते हैं, दो गुणा दो गुणा तीन। अब चूंकि दोनों का गुणनखंड हो गया तो दोनों में common देखिए, तो इसमें तीन है, इसमें भी तीन है, ठीक है। अब इसके अलावा कोई दोनों में मैच नहीं कर रहा तो तीन यहाँ पे लिख लेंगे, यही common हो जाएगा। यहाँ पे कोष्ठक लगा लेते हैं। अब पहला पद ये है तो इसमें y बच गया है तो y हो जाएगा माइनस है तो माइनस लिखिए। अब यहाँ पे दो गुणा दो बच रहा है तो लिख लीजिए दो गुणा दो, तो ये हो जाएगा तीन कोष्ठक में y माइनस दो दूना चार, तो इसका गुणनखंड इतना हो गया, तो यही आंसर हो जाएगा।
अब यहाँ पे इसको हम लोग हल करते हैं तो यहाँ पे देखिए पहला पद ये, दूसरा पद ये, तो अलग अलग इसका गुणनखंड करते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये हो जाएगा अट्ठारह गुणा ए गुणा बी, माइनस है माइनस लिखिए, यहाँ पे ये हो जाएगा बारह गुणा, अंग्रेजी का लेटर है ना तो यहाँ पे गुणा रहेगा, यहाँ पर भी गुणा, तो ए स्क्वायर गुणा बी हो गया। अब उसके बाद अट्ठारह का हम लोग इस तरीके से गुणनखंड करते हैं तो दो नवा अट्ठारह, तीन तरीका नौ, तीन एकम तीन, तो ये हो जाएगा दो, अट्ठारह को लिखेंगे दो गुणा तीन गुणा तीन, फिर गुणा, यहाँ पे वैसे ही लिखेंगे ए गुणा बी, माइनस है तो माइनस लिखिए। अब बारह को भी ऐसे बारह का भी गुणनखंड कर देते हैं तो ये हो जाएगा दो छक्का बारह, दो तिया छः, तीन एकम तीन, तो बारह को लिख देंगे हम लोग दो गुणा दो गुणा तीन, फिर गुणा। अब ए पर दो घात है तो हम लोग ए का दो बार गुणा करेंगे, बी को ऐसे ही लिखेंगे। अब इन दोनों में देखिए क्या क्या मैच कर रहा है, तो इसमें दो है, इसमें भी दो है, इसमें तीन है, इसमें भी तीन दिख रहा है, इसमें ए है, इसमें भी ए है, इसमें बी है, इसमें भी बी है, ठीक है। तो जो दोनों में दिख रहा है वो कोष्टक के बाहर हो जाएगा, दो गुणा तीन गुणा ए गुणा बी, ये कोष्टक के बाहर हो जाएगा। अब कोष्टक के अंदर क्या बचेगा, तो देखिए ये पहला पद था, ये दूसरा पद ना, तो पहले पद में ये तीन बच जाएगा, तो तीन यहाँ पे लिखिए, माइनस है तो माइनस हो जाएगा। अब इसमें क्या बचेगा, ये दो बच जाएगा, ए बच जाएगा, तो ये हो जाएगा दो गुणा ए। अब गुणा कर लेते हैं तो दो तिया छः, और यहाँ पे ए बी का गुणा करेंगे तो ए बी हो जाएगा ये तीन माइनस दो का ए में गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा दो ए, तो इसका गुणनखंड यही हो जाएगा। तो बस यही आंसर है। अब हम लोग इस छठवें प्रश्न को हल करते हैं, तो इसको आप लोग थोड़े ध्यान से समझिएगा, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे हल करेंगे, ये भी बिल्कुल उसी तरीके से है, लेकिन बस एक सिंपल सा एक छोटा रूल बदल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए ये संख्या हो गया, ये अंग्रेजी का लेटर हो गया, तो इनके बीच में गुणा हो जाएगा ना, बारह गुणा वाई स्क्वायर, प्लस है तो प्लस लिखिए। अब यहाँ पे इनके बीच में गुणा हो जाएगा छः गुणा वाई। अब क्या करेंगे, इस बारह का गुणनखंड करते हैं तो ये हो जाएगा दो छक्का बारह, दो तिया छः, तीन एकम तीन, यानी कि बारह को लिख सकते हैं हम लोग दो गुणा दो गुणा तीन, फिर गुणा वाई पर दो घात है तो वाई का हम दो बार गुणा कर देंगे, प्लस है तो प्लस लिखेंगे। अब छः का गुणनखंड करते हैं तो ये हो जाएगा दो तिया छः, तीन एकम तीन, यानी कि दो गुणा तीन गुणा ये वाई है तो वाई लिख दीजिए, ठीक है। अब इन दोनों में क्या क्या दिख रहा है, दो दिख रहा है, दो दिख रहा है, तीन दिख रहा है, तीन दिख रहा है, वाई दिख रहा है, वाई दिख रहा है, ठीक है। अब जो जो दोनों में है उसको बाहर लिख लेते हैं, दो गुणा तीन गुणा वाई। अब देखिए यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे दो बचेगा, यहाँ पे वाई बचेगा, तो दो गुणा वाई हो जाएगा, प्लस है तो प्लस लिखिए। अब देखिए इसमें कुछ बच नहीं रहा है, ठीक है ना, तो जब कुछ भी नहीं बचता तो हम लोग एक मान करके चलते हैं, यहाँ पे एक लिख लीजिए। तो बस आप समझिए कि बस यही एक अलग रूल था। तो यहाँ पे जब कुछ भी नहीं बचेगा तो आप एक हमेशा मान करके चलिएगा। तो यहाँ पे ये हो जाएगा दो तिया छः, अब यहाँ पे वाई हो जाएगा। अब यहाँ पे इसका गुणा करेंगे तो दो वाई प्लस वन, तो इसका गुणनखंड ये हो गया।
तो I hope आपको बहुत ही अच्छे से समझ आया होगा। अब मैं आपसे सवाल पूछता हूँ, तो आप लोग यहाँ पे देख लीजिए दो एक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स वाई, आप लोग इसका गुणनखंड करके कमेंट में ज़रूर लिखिएगा।